I wanna take you to a place not very far from here.
नमस्कार दोस्तों, motivational banker में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमें आपके लिए JAIIB, डीबीएफ और pre promotion का वन स्टॉप सॉल्यूशन। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, ये वीडियो हमने बनाया है कुछ रिकलेक्टेड क्वेश्चन का। हाल ही में Bank of Baroda का 3 जनवरी को स्केल 1 से 2, 2 से 3 और 3 से 4 का एग्जाम हुआ है। स्केल 1 टू 2 का जो पेपर है हम सॉल्व करके ऑलरेडी हमारी पीडीएफ में लो-, अ, अपलोड कर चुके हैं, वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा। 2 टू 3 और 3 टू 4 का जो क्वेश्चन हुआ वो कंपैरेटिवली टफ था, उसमें फॉरेक्स से रिलेटेड भी काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे। तो उसमें से कुछ रिकलेक्टेड क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर आया हूं। जो लोग आने वाले टाइम में एग्जाम दे रहे हैं, 24 जनवरी को, 9 फरवरी को या फरवरी में दूसरी डेट्स को जो भी एग्जाम दे रहे हैं, उनके लिए क्वेश्चंस काफ़ी यूजफुल हो सकते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन ले लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, अ, इसमें आया था, F X retail platform is related to. F X retail platform क्या है, किससे रिलेटेड है? आंसर मैंने दिया है, मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। देखिए, ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म, पहले तो आप समझ लें, ये प्लेटफॉर्म जो बनाया है वो सीसीआईएल ने बनाया है, clearing corporation of India limited ने बनाया है। इसके बारे में हम आगे बात करेंगे, पर ये प्लेटफॉर्म बनाया क्या है? ये प्लेटफॉर्म ऐसा प्लेटफॉर्म है जो बैंक के कस्टमर्स को डॉलर और रुपीस में, डॉलर और रुपीस में करेंसी ट्रांजैक्शन की फैसिलिटी देता है। ये जो एफएक्स रिटेल प्लेटफॉर्म है ये सीसीआईएल ने बनाया है और ये बैंक के कस्टमर्स को डॉलर और रुपीस में करेंसी ट्रांजैक्शन की फैसिलिटी देता है। कस्टमर को जब भी बाई सेल करना है डॉलर से रुपीस में या रुपीस से डॉलर में, तो वो एफएक्स रिटेल प्लेटफॉर्म पे जाके वहां से, अ, ये बाइंग सेलिंग कर सकता है। तो ये प्लेटफॉर्म सीसीआईएल द्वारा बनाया गया है, क्लियरिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया द्वारा डेवलप किया गया है। तो ये एफएक्स रिटेल के बारे में है। ओके, चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर देखिए, 2 नंबर क्या क्वेश्चन पूछा गया था, FX retail platform is developed by and which is introduced by RBI. देखिए, इन्होंने अभी जो मैंने बताया आपको, सॉरी आंसर दे देता हूं पहले, क्लियरिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया मैंने आपको बताया सीसीआईएल द्वारा बनाया गया है। अब आप थोड़ा सीसीआईएल के बारे में जान। CCIL, clearing corporation of India limited, ये 2001 में एस्टेब्लिश किया गया। अब इसका काम क्या है, क्यों बनाया गया, RBI ने जिसको इंट्रोड्यूस किया है, मनी मार्केट के जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं, पहला मनी मार्केट के ट्रांजैक्शन, इसके अलावा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं, इसके अलावा फॉरेन एक्सचेंज के जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं, डेरिवेटिव्स के जितने ट्रांजैक्शन, डेरिवेटिव्स के जितने भी ट्रांजैक्शंस होते हैं, उनकी क्लियरिंग की और सेटलमेंट की ये गारंटी देता है। क्लियरिंग कॉर्पोरेशन आप जैसा नाम से समझ रहे हैं, उनके क्लियरिंग की और उनके सेटलमेंट की गारंटी देता है सीसीआईएल। तो आप सीसीआईएल के बारे में जान गए हैं। ये प्लेटफॉर्म एफएक्स रिटेल जो है सीसीआईएल ने बनाया है। Money market, government securities, forex, derivatives के जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं उनके क्लियरिंग की और सेटलमेंट की FX retail guarantee, sorry CCIL इसकी गारंटी देता है। ठीक है, क्लियर है आंसर। अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए किस तरह का पूछा गया, name the agency which provide forex rate daily.
कौन सी एजेंसी है जो फॉरेक्स के रेट देती है? डेली बेसिस पे फॉरेक्स के रेट आते हैं, आप जानते हैं, ब्रांचेज को ट्रेजरी प्रोवाइड करती हैं, परंतु ट्रेजरी को जो रेट देता है वो कौन है? वो है F B I L. F B I L क्या है अब इसके बारे में जान लें। ये है देखिए फाइनेंशियल, एफ बी आई एल की फुल फॉर्म बता देता हूं, financial benchmark, benchmark India private limited. देखिए एक्सप्लेन करने का पर्पज ये है कि आपको चीजें याद रहें, अदरवाइज एफ बी आई एल आप भूल जाएंगे। Financial benchmark India private limited, ठीक है, ये देता है किसको? ट्रेजरी को डेली रेट्स देता है और ट्रेजरी देती है ब्रांचों को। अभी एफ बी आई एल क्या है? देखिए ये एक एजेंसी है जिसको बनाया है किसने, ये जो एंटिटी है ये किसने क्रिएट की है? तीन एंटिटी हैं, F I M M D A, दूसरा है हमारा फेडाई एफ ई डी ए आई, और तीसरा है Indian bank association. Indian bank association का टेन परसेंट स्टेक है इसमें, फेडाई का इसमें फोर्टीन परसेंट स्टेक है, और F I M M D A, आपको नाम अजीब सा लग रहा होगा, fixed income money market and derivative association of India है ये, इसका इसमें सेवेंटी सिक्स परसेंट स्टेक है। तो ये जो एजें-, अ, अ, एजेंसी बनाई हुई है F B I L, financial benchmark India private limited, ये डेली बेसिस पे फॉरेक्स के रेट्स प्रोवाइड करती है। फॉरेक्स से रिलेटेड जितने भी रेट्स हैं करेंसी के और इसके, वो एफ बी आई एल प्रोवाइड करती है। क्लियर है फ्रेंड्स? अब हम अगले क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर हमारा देखिए क्या कहता है। हाँ, अभी फिर इसी से रिलेटेड, मतलब एफ एक्स रिटेल से रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे गए थे, या तो जो पेपर सेट करने वाले होंगे वो फॉरेक्स से रिलेटेड होंगे तो उन्होंने उससे रिलेटेड। इसमें मैक्सिमम ट्रांजैक्शन की लिमिट क्या है, कितना एफ एक्स रिटेल पे आप ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, तो इस पर ट्रांजैक्शन की लिमिट है, सिंपल क्वेश्चन है, पाँच लाख यूएस डॉलर, सिर्फ आपको याद रखना है, पाँच लाख यूएस डॉलर तक इसमें ट्रांजैक्शन किया जा सकता है, ये मैक्सिमम लिमिट है एफ एक्स रिटेल प्लेटफॉर्म पे। Okay, now come to next question. अगला क्वेश्चन देखिए, हम्म, ये फॉरेक्स का नहीं है। As per B C S B I, bank have to return the mortgage document within how many days of closure of loan और एप्लीकेशन फॉर द सेम। माना किसी ने लोन लिया, उसने क्लोज कर दिया, तो बैंकों को पंद्रह दिन के अंदर, सॉरी, बैंकों को पंद्रह दिन के अंदर उसके डॉक्यूमेंट लौटाने होते हैं। ये बी सी एस बी आई हमारा एक रेगुलेटर है जिसने इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं कि पंद्रह दिन में बैंकों को उसके डॉक्यूमेंट लौटाने होंगे। तो आंसर आएगा आपका फिफ्टीन डेज। ओके, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला question, who is the majority stakeholder in CRISIL, of CRISIL. CRISIL आप जानते हैं, क्रिसिल क्या है? क्रिसिल एक इंडियन एनालिटिक कंपनी है। वन सेकेंड, मैं इसका आंसर दे देता हूं पहले आपको। क्रिसिल, हाँ, who is the majority stakeholder of CRISIL. CRISIL में मेजोरिटी स्टेक होल्डर कौन है? Standard and poor. देखिए पहले क्रिसिल के बारे में जान लीजिए, मैं आपको बता देता हूं। इसमें जो, अ, स्टेक होल्डर है वो है एस एन पी ग्लोबल और एस एन पी इंटरनेशनल।
ठीक है, यानी स्टैंडर्ड एंड पुअर जो है ये इसमें मेजोरिटी स्टेक होल्डर है। ये जो कंपनी है क्रिसिल, पहले तो आप समझ लें ये इंडियन कंपनी है। आशु गोयल इसके सीईओ हैं जहां तक मेरी जानकारी है, और ये इंडियन एनालिटिक कंपनी है बेसिकली, जो काम क्या करती है, रेटिंग का काम करती है, रिसर्च का काम करती है, रिस्क से रिलेटेड सर्विसेज देती है। ये क्रिसिल का काम है, रेटिंग करना, रिसर्च करना, रिस्क रिलेटेड काम करना, ये इसका काम है। इंडियन बेस्ड कंपनी है और इसमें जो मेजोरिटी स्टेक होल्डर हैं वो है S and P global and S and P international. तो यहाँ आंसर जो दिया था उसमें था स्टैंडर्ड एंड पुअर, तो Standard Poor is correct answer. Okay, now come to next question, question number seven देखिए हमारा क्या कहता है, repayment of education loan interest can be shown for IT exemption under ATE for a maximum of how many years. देखिए एजुकेशन लोन पे जो हमको एजुकेशन लोन पे जो हमको इंटरेस्ट लगता है वो हमको एग्जेम्पशन मिलता है एटीई में। ठीक है, तो एटीई हमारा जो सेक्शन है उसमें हमको एग्जेम्पशन मिलता है इसका, परंतु एग्जेम्पशन की एक लिमिट है, या तो इंटरेस्ट पहले पेमेंट हो जाए या एक पर्टिकुलर ईयर तक आपको उसमें एग्जेम्पशन मिलेगा, ऐसा नहीं कि ज़िंदगी भर उसका एग्जेम्पशन मिले। तो ये पीरियड है आपका एट ईयर्स तक का, या तो आठ साल मैक्सिमम, या इंटरेस्ट रिपेमेंट पहले हो गया तो वो, तो इसमें मैक्सिमम में आंसर आएगा। मैक्सिमम इन्होंने पूछा है कि मैक्सिमम कितना पीरियड मिलेगा, तो मैक्सिमम पीरियड है इसका एट ईयर्स। ठीक है फ्रेंड्स, तो एजुकेशन लोन में एटीई में जो एग्जेम्पशन मिलता है उसका मैक्सिमम पीरियड पूछा है और मैक्सिमम पीरियड है आपका एट ईयर्स। दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं, हमारी वीडियो लाइब्रेरी हमारी वेबसाइट www.motivationalbanker.com पर उपलब्ध है। इसमें हमारे रिकलेक्टेड क्वेश्चंस हैं, जो पिछले छः महीने में एग्जाम हुए हैं उनके रिकलेक्टेड क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। कुछ वीडियो के फॉर्म में, जैसे यहाँ आप देख रहे हैं सेंट्रल बैंक का अभी एग्जाम हुआ है, उसके हमने क्वेश्चंस तीनों स्केल के वन टू थ्री के पीडीएफ की फॉर्म में आपको दिए हैं। जीके का अपडेट्स दिया हुआ है, दिसंबर तक का अपडेट है। इसके अलावा Bank of Baroda का वन एंड टू का डाल दिया हमने, टू टू थ्री और थ्री और फोर हम जल्दी ही इस पर अपडेट कर देंगे। इसके अलावा देखिए MCQ 2020 जो हमने वीडियो लाइब्रेरी दी है, यहाँ पे 700 से 800 क्वेश्चन आपको रिकलेक्टेड क्वेश्चंस के वीडियो मिल जाएंगे। इसके अलावा ढेर सारी पीडीएफ दी हुई है, लेटेस्ट जीके दी हुई है। तो ये कंप्लीट पैकेज है जो आपको एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाने में मदद कर सकता है। एक बार वीडियो लाइब्रेरी जरूर विजिट कर लें, हमारी वेबसाइट है www.motivationalbanker.com। यहाँ मैंने आपको साइट का नाम भी दिया है और यहाँ कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया है, आप चाहें तो इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। फ्रेंड्स, हम इसी तरह के एजुकेशनल वीडियो बनाते रहते हैं। यूट्यूब पे हमारे ढेर सारे वीडियो उपलब्ध हैं, आप उनको देख लें रिकलेक्टेड क्वेश्चंस के। हमारा telegram चैनल है, मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, वहां पर भी हम डेली आपके लिए अच्छे क्वेश्चंस जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, करीब करीब हमारे telegram चैनल पर ज़्यादा नहीं होंगे तो 300, 400, 500 क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। हम डेली बेसिस पर यहाँ पर भी क्वेश्चंस अपडेट करते रहते हैं, जितना पॉसिबल होता है क्वेश्चंस आपको देते हैं ताकि आप एग्जाम में एक्सेल करें, आपको अच्छे मार्क्स मिले, यही हम उम्मीद करते हैं। दोस्तों अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, सब्सक्राइब कर रखा था बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे।
वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much friends.